Hello friends, मैं हूं Brijesh और आप देख रहे हैं BRJ MOTORIDES. Friends, 8th October को German motorcycle maker company BMW ने अपनी entry level bike G 310 R और G 310 GS के BS six version को इंडियन मार्केट में लॉन्च कर दिया है। इन बाइक्स का प्राइम अट्रैक्शन इन बाइक्स की प्राइस होने वाली है, क्योंकि BMW ने इन बाइक्स के प्राइस को बहुत ज़्यादा रिड्यूस कर दिया है। अब ये बाइक्स अपने कंपटीटर KTM से भी सस्ती हो गई हैं। सो फ्रेंड्स, BMW के इन दोनों बाइक्स G 310 R और G 310 GS से रिलेटेड फुल इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल BRJ MOTORIDE को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लीजिए, जिससे हमारे अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। फ्रेंड्स, जहां एक तरफ आप सभी बाइक्स के BS six model के प्राइस को बढ़ते हुए देख रहे थे, वहीं BMW ने अपने entry level bikes G 310 R और G 310 GS के प्राइस को बहुत ज़्यादा रिड्यूस करके सबको चौंका दिया है। BMW ने G 310 R के प्राइस को 54,000 और G 310 GS के प्राइस को 64,000 रिड्यूस कर दिया है, जिसके कारण G 310 R की प्राइस अब two lakh ninety nine thousand से घटकर two lakh forty five thousand rupees और G 310 GS की प्राइस three lakh forty nine thousand से घटकर two lakh eighty five thousand rupees हो गई है। BMW ने इन दोनों बाइक्स के इंजन में कोई चेंज नहीं किया है। आपको इन दोनों बाइक्स में पुराना वाला ही 313 सीसी का single cylinder four valve D O S C four stroke water cooled engine मिलने वाला है, जो कि 9500 आरपीएम पर 25 किलोवाट की पावर और 7500 आरपीएम पर 28 न्यूटन मीटर का मैक्स टॉर्क जनरेट करती हैं। BMW के अकॉर्डिंग ये इंजन पहले से ज़्यादा रिफाइंड है और ये बाइक्स 0 टू 50 किलोमीटर पर आवर की स्पीड 2.5 सेकंड में अचीव कर लेती हैं। इन बाइक्स की टॉप स्पीड लगभग 143 किलोमीटर पर आवर है। BMW ने इन दोनों बाइक्स के डिज़ाइन में कोई मेजर चेंज नहीं किया है, लेकिन कंपनी की तरफ से इन दोनों बाइक्स में कुछ विजुअल अपग्रेड दिए गए हैं। दोनों बाइक्स में fresh new colour and graphics दिए गए हैं, जिससे बाइक्स पहले से और भी ज़्यादा आकर्षक लगती है। इन दोनों बाइक्स में इनके लार्ज सिबलिंग के जैसे ही एलईडी हेडलाइट्स एंड इंडिकेटर दिए गए हैं और ब्रेक एंड क्लच के लिए एडजस्टेबल लीवर दिया गया है। इन बाइक्स में आपको पहले के जैसे ही डुअल चैनल एबीएस और स्लीपर क्लच मिल जाता है। इन दोनों बाइक्स में थ्रोटल के लिए राइड बाय वायर टेक्नोलॉजी दी गई है। इन दोनों बाइक्स को BMW ने सबसे पहले इंडियन मार्केट में लॉन्च किया है और इन दोनों बाइक्स का प्रोडक्शन भी इंडिया में ही टीवीएस मोटर्स के होसूर प्लांट में किया जा रहा है। इन दोनों बाइक्स की बुकिंग स्टार्ट हो गई है और BMW इन दोनों बाइक्स के साथ थ्री ईयर की अनलिमिटेड किलोमीटर वारंटी ऑफर कर रही है। सो फ्रेंड्स, ये थी सारी डिटेल BMW की दोनों entry level bikes G 310 R और G 310 GS से रिलेटेड।
फीचर्स के अकॉर्डिंग ये दोनों बाइक्स अपने अपने सेगमेंट में बहुत ही अच्छी है, बट इतने बड़े price drop के बावजूद ये दोनों बाइक मुझे अभी भी हल्की सी ओवर प्राइस्ड लगती हैं, क्योंकि थोड़ा सा और पैसा खर्च करके आपको नेकेड स्पोर्ट्स सेगमेंट में KTM Duke 390 और एडवेंचर सेगमेंट में KTM 390 adventure मिल जाएगी, जो कि BMW से कहीं ज़्यादा पावरफुल है। वैसे Friends, ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, बाकी आपकी क्या राय है कमेंट करके ज़रूर बताएं। I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, सो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए और हमारे चैनल BRJ MOTORIDE को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Friends, वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए thank you.